Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में आपको पार्टी वेयर umbrella frock की कटिंग एंड स्टिचिंग करना बताऊंगी। फ्रॉक को बनाने के लिए पाँच मीटर फैब्रिक लिया है और ये फैब्रिक जॉर्जेट का है, जो आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में भी चल रहा है। और पाँच मीटर कपड़े में काफ़ी ज़्यादा गहर बना है इस कुर्ती में। सबसे पहले हम मटेरियल देख लेते हैं। कुर्ती को बनाने के लिए मैंने पाँच मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है। मेन फैब्रिक के लिए पाँच मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है। जॉर्जेट फैब्रिक आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। यह कुर्ती मैं पार्टी वेयर बनाऊंगी, इसलिए मैंने यहाँ पर पाँच मीटर फैब्रिक लिया है। उसके बाद लाइनिंग के लिए ढाई मीटर फैब्रिक लिया है जो क्रेप का है। आप चाहें तो यहाँ पर साटन भी यूज कर सकते हैं। सबसे पहले हम लाइनिंग में टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमें कपड़े को लेंथ से चार भागों में रखना है। टॉप पार्ट की लेंथ रखी है साढ़े तेरह इंच, एक इंच ज़्यादा रख लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए, तो साढ़े चौदह इंच पर मार्क लगा देंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को हटा देना है। अभी हम शोल्डर का मार्क लगाएंगे। शोल्डर की लंबाई है चौदह इंच, चौदह को हाफ किया तो आया सात इंच, सात पे हमें मार्क लगा देना है और आर्मोल की लेंथ भी सात इंच ही रखेंगे। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना देना है। आर्मोल में एक इंच पर गहराई देंगे अंदर की तरफ और फ्रंट पार्ट में गहराई देंगे आधे इंच पर, इस तरह। अभी हम नेक का मार्क लगाएंगे। नेक को विड्थ में रखा है साढ़े तीन इंच और डीप में चार इंच रखा है। ये मार्क हमारा फ्रंट पार्ट के लिए होगा। फ्रंट पार्ट को मैंने डीप में चार इंच पर रखा है। यहाँ पर भी हमें एक बॉक्स बना देना है और नेक का गोलाई में शेप दे देंगे। अभी हम फिटिंग का मार्क लगाएंगे। तो फिटिंग में चेस्ट की लंबाई बत्तीस इंच पर है। बत्तीस को चार से डिवाइड किया तो आया आठ इंच। आठ में हमें दो इंच प्लस कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो जितने भी आपकी फिटिंग की लेंथ हो उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है। अभी हम प्लेट का मार्क लगाएंगे। जो भी हमने फिटिंग की लेंथ ली है वहाँ पे हम इंची टेप को रखेंगे और हाफ करेंगे और यहाँ पर एक मार्क लगा देंगे। और इस मार्क से हमें ऊपर की तरफ साढ़े तीन इंच पर मार्क लगा देना है। ये हम मार्क हमारा प्लेट के लिए होगा। प्लेट की लेंथ मैंने साढ़े तीन इंच पे रखी है। अभी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कुर्ती की हमें कटिंग कर लेनी है। कटिंग करने के बाद बैक पार्ट को हम हटा देंगे, फ्रंट पार्ट को सेंटर से फोल्ड करेंगे। आर्मोल में गहराई दी थी उसको कट करना है। हमने जो प्लेट का मार्क लगाया था उसको टैप करते हुए दोनों साइड कॉपी कर लेंगे। अभी बैक पार्ट को हम सेंटर से फोल्ड करेंगे और नेक का मार्क लगाएंगे। बैक नेक को रखा है मैंने साढ़े सात इंच। आप चाहें तो ज़्यादा भी रख सकते हैं। यहाँ पर भी हमें एक बॉक्स बना देना है। वो गुलाई में शेप देते हुए कटिंग कर लेनी है। इस तरह इस तरह हम बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे। बैक पार्ट में भी हमें प्लेट का मार्क लगाना है। जो मार्क हमने फ्रंट में लगाया था वही हमें बैक में लगाना है। अभी हम मेन फैब्रिक की कटिंग करेंगे। लाइनिंग को हमें मेन फैब्रिक के ऊपर रख देना है और जिस तरह हमने लाइनिंग को कट किया है उसी के अकॉर्डिंग हम मेन फैब्रिक को भी कट कर लेंगे। अभी लाइनिंग और मेन फैब्रिक को एक दूसरे साथ अटैच करेंगे तो सबसे पहले हमें नेक पर सिलाई लगानी है। दोनों पार्टों के नेक पर सिलाई लगा देंगे। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद नेक में हमारा जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम हटा देंगे और यहाँ पर हमें छोटे छोटे कट लगा देने हैं। कट लगाने के बाद मेन फैब्रिक को हम राइट साइड की तरफ फोल्ड करेंगे इस तरह और नेक पर हमें एक टॉप स्टिच लगा देना है। हमने जो प्लेट का मार्क लगाया था टॉप पार्ट को इस तरह फोल्ड करते हुए मार्क तक हमें सिलाई लगा देनी है। अभी इसी के अकॉर्डिंग हम फ्रंट पार्ट को भी रेडी कर लेंगे। अभी बैक और फ्रंट दोनों पार्टों को एक दूसरे साथ अटैच करेंगे तो राइट साइड नीचे की तरफ रहेगी और शोल्डर पर सिलाई लगा देंगे। अभी हम बाजू की कटिंग करेंगे तो जिस तरह हमने टॉप पार्ट को निकाला था मेन फैब्रिक से उसी के अकॉर्डिंग हम बाजू के लिए कपड़ा निकाल लेंगे। अपने लेंथ के अकॉर्डिंग कपड़ा निकाल लेंगे। बाजू की लेंथ रखी है बाईस इंच, एक इंच सिलाई मार्जिन में जाएगा। टोटल बाजू बनकर इक्कीस इंच पर तैयार होगी। और बाजू में आर्मोल की लेंथ मैंने नौ इंच पे रखी है। जहाँ पे हमारी खुली साइड है वहाँ पे हम ढाई इंच पर मार्क लगाएंगे नीचे की तरफ और यहाँ से हमें बाजू का शेप दे देना है। बाजू के बॉटम में सात इंच पर मार्क लगाएंगे और इन दोनों मार्कों को मिलाते हुए इस तरह कटिंग कर लेनी है। सेंटर पे एक कट लगा देना है। इस तरह बाजू की कटिंग कर लेंगे। शोल्डर और नेक को रेडी करने के बाद बाजू को अटैच करेंगे।
तो सेंटर पे सेंटर रख देंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। बाजू के बॉटम को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे दोनों बाजुओं में। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। बाजू और टॉप पार्ट की कटिंग होने के बाद जितना भी फैब्रिक बचता है हमारे पास, उसको हमें लंबाई से चार भागों में रख लेना है। इस तरह। इस कपड़े की एक साइड बंद है तो दूसरी साइड खुली है। जहाँ से इसकी बंद साइड है वहाँ पे हम कमर का मार्क लगाएंगे। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, बंद साइड की तरफ हमें कमर का मार्क लगाना है। अभी हम कमर का मार्क लगाएंगे। कमर की लेंथ मैं साढ़े चार इंच पर रख रही हूँ, तो दोनों साइड हमें साढ़े चार चार इंच पर मार्क लगाना है और इन दोनों मार्कों को इस तरह मिलाते हुए गोलाई में शेप दे देना है। जहाँ पर हमने कमर का मार्क लगाया है वहाँ पे हम इंची टेप को रखेंगे और बॉटम की लेंथ का मार्क लगाएंगे। बॉटम की लेंथ रखी है पैंतीस इंच, जो डेढ़ इंच के आसपास हमारा सिलाई मार्जिन में चला जाएगा। टोटल जो बॉटम पार्ट बनकर तैयार होगा वो साढ़े तैंतीस इंच पर तैयार होगा। साढ़े तैंतीस में हमें साढ़े तेरह इंच प्लस करना है। साढ़े तैंतीस में हम साढ़े तेरह इंच प्लस करेंगे तो सैंतालीस इंच होता है। यह जो कुर्ती बनकर तैयार होगी वो सैंतालीस इंच पर तैयार होगी। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। इंची टेप को हमें कॉर्नर पे रखना है और घुमाते हुए पूरे में ही पैंतीस इंच पर मार्क लगा देना है। कॉर्नर पर हम इंची टेप रखकर मार्क लगाएंगे। हमारी कुर्ती नीचे से अप डाउन नहीं होगी और मार्क इसका बराबर में लगेगा। इस तरह हमें मार्क लगा देना है। अभी मार्क के अकॉर्डिंग कटिंग कर लेंगे। मार्क के अकॉर्डिंग हमें बॉटम पार्ट की कटिंग कर लेनी है। बचे हुए कपड़े से हम फैब्रिक लटकन बना लेंगे। सो आप देख सकते हैं काफ़ी गहर बनाया है हमारा बॉटम पार्ट में। अभी हम लाइनिंग की कटिंग करेंगे। लाइनिंग को मैं ट्रायंगल शेप में कट करूंगी। जितना भी कपड़ा बचा है हमारा लाइनिंग में उसको हमें सबसे पहले लंबाई में दो भागों में रखना है। उसके बाद किसी भी एक कोने को उठा लेंगे और इसका ट्रायंगल शेप दे देंगे। कमर की लेंथ है अट्ठाईस इंच। अट्ठाईस को हमें चार से डिवाइड करना है। अट्ठाईस को चार से डिवाइड किया तो आया सात इंच और साथ में हमें डेढ़ इंच प्लस कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। यहाँ पर जो कमर का मार्क लगाया है मैंने वो साढ़े आठ इंच पे लगाया है। जितने भी आपकी कमर की लेंथ हो उसमें हमें डेढ़ इंच प्लस कर देना है। अभी दोनों मार्कों को मिलाते हुए गोलाई में शेप दे देंगे।
बॉटम की लेंथ मैंने इकतीस इंच पर रखी है, जो एक इंच हमारा सिलाई मार्जिन में जाएगा। मेन फैब्रिक से हम तीन या चार इंच कम रख लेंगे लाइनिंग के लेंथ। इंच टेप को कोने पे रखेंगे और घुमाते हुए हमें इस मार्क को फॉलो करते हुए पूरे में ही मार्क लगा देना है। अभी मार्क के अकॉर्डिंग लाइनिंग को भी कट कर लेंगे। इस तरह हमें मार्क के अकॉर्डिंग लाइनिंग को भी कट कर लेना है। अभी हम मेन फैब्रिक के बॉटम में लाइनिंग को अटैच करेंगे। तो लाइनिंग को हमें इस तरह कमर के अकॉर्डिंग रख देना है और मिलाते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। लाइनिंग के बॉटम को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरे पार्ट को भी रेडी कर लेंगे। इस तरह हमें कमर पर सिलाई लगा देनी है और बॉटम को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड कर लेंगे। फ्रंट और बैक दोनों पार्टों में बॉटम पार्ट और टॉप पार्ट को एक दूसरे से अटैच करेंगे। राइट साइड दोनों के नीचे की तरफ रख देंगे और कमर पर हमें सिलाई लगा देनी है फ्रंट और बैक दोनों पार्टों में। टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करने के बाद कुर्ती को हम रॉन्ग साइड की तरफ फोल्ड करेंगे और अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग फिटिंग में सिलाई लगा देंगे। मैंने फैब्रिक के बॉटम में मैंने पिको करवाया है। सो आप देख सकते हैं पिको करवाने के बाद इसका लुक और भी अच्छा आया है। सिंपल सिलाई मशीन से इसका लुक अच्छा नहीं आता, तो नीचे बॉटम में हम पिको करवा लेंगे। और नेक पर मैंने फैब्रिक लटकन का यूज किया है। अगर इसकी वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। यह कुर्ती आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है और काफ़ी ज़्यादा गहर बना है इस कुर्ती का। मुझे इस कुर्ती का लुक बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही।